जय हिंद दोस्तों, आज की हमारी वीडियो bsc एग्रीकल्चर के 1st semester के agronomy सब्जेक्ट की है। आज की वीडियो का पहला Topic है फसल की कटाई यानी harvesting of crop. दूसरा Topic है methods of harvesting यानी manual harvesting, harvesting with hand tools और harvesting with machine. आइए दोस्तों सभी को एक एक करके समझ लेते हैं। जैसा हमने बताया, हमारा पहला Topic है फसल की कटाई यानी harvesting of crop. तो फसलों के पकने के बाद उत्पाद को काटने की विधि को कटाई कहते हैं। दोस्तों ये जो डेफिनेशन है ये आपको अधिकांश किताबों में लिखी मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों ये जो डेफिनेशन है ये गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि दोस्तों इस डेफिनेशन में लिखा है कि फसलों के पकने के बाद उसके उत्पाद को काटने की विधि को कटाई कहते हैं। लेकिन दोस्तों ये डेफिनेशन हर जगह पे लागू नहीं होगी, क्योंकि इसे अगर हर जगह पे आप लागू करते हैं तो डेफिनेशन गलत हो जाएगी। गलत कैसे हो जाएगी, तो इसे आइए एक डायग्राम से समझाते हैं। दोस्तों आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये गेहूँ का फील्ड है और आपकी परिभाषा क्या कह रही है कि फसल के पकने के बाद उसको काटने की विधि को ही Harvesting या आप कह सकते हैं कटाई कहते हैं। लेकिन दोस्तों इस वाला जो एग्जाम्पल है इसमें तो ये लागू हो रही है, यानी आपकी गेहूँ की फसल जब पक के तैयार हो जाएगी तो उसको हार्वेस्ट कर लिया जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके अपोजिट में अगर आप देखें तो ये जो आप फील्ड देख रहे हैं ये एक मिर्ची का फील्ड है, जिसमें आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं ये पौधा जो है ये एक हरी मिर्ची का पौधा है, इसमें बहुत सारी हरी मिर्ची लगी हैं। तो दोस्तों अगर आप परिभाषा के अनुसार देखें तो परिभाषा ये कहती है कि फसल के पकने के बाद उसको काटने की विधि को harvesting कहेंगे। लेकिन दोस्तों क्या ये मुमकिन है कि जो आपका किसान है वो इन हरी मिर्चों को ऐसे ही तोड़ेगा? और दोस्तों तोड़ेगा ही, क्योंकि आप, आप भी मार्केट में जाते हैं तो आप भी हरी मिर्चें ही लाते होंगे, तो आप इस प्रक्रिया को भी तो harvesting कहेंगे। यानी यहाँ पे भी तो फसल की harvesting की जा रही है, लेकिन परिभाषा में तो ये लिखा है फसल के पकने के बाद फसल को काटना ही harvesting कहलाता है। लेकिन ये तो फसल पकी थोड़ी है, आपकी जो मिर्ची है वो पक के तैयार थोड़ी ना हुई है, पहले ही हार्वेस्ट कर ली जा रही है। इस वजह से ये डेफिनेशन गलत है। इसलिए आप इससे अच्छी एक सटीक डेफिनेशन अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वो ये है कि फसल harvesting का अर्थ है कि जब पौधों का वह भाग जो आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट है, दोस्तों शब्दों पर ध्यान देना, यानी आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट है वो तैयार हो जाए, या फिर आप यह कह सकते हैं कि किसान ने जो प्राप्त करने के लिए फसल को लगाया है या उगाया है, अगर वो तैयार हो जाए तो हम कहेंगे कि वो फसल हार्वेस्ट कर लिया जाता है। यानी जैसे ही वो तैयार हो जाएगा तो किसान क्या करेगा, उस फसल को हार्वेस्ट कर लेगा, यानी फसल की कटाई कर लेगा। दोस्तों इसमें दो शब्द पे ध्यान देने की ज़रूरत है। पहला है आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट और दूसरा है किसान ने जो प्राप्त करने के लिए लगाया है। दोनों को एक एक करके समझ लेते हैं एग्जाम्पल के साथ में। दोस्तों आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट क्या मतलब क्या है? दोस्तों जैसे मान लो आपका जो किसान है, मतलब सॉरी जो किसान है उसने क्या किया है, अपने फील्ड में हरी मिर्ची के पौधे लगाए हैं। उसने हरी मिर्ची जो लगाई है वो किस लिए लगाई है, ताकि वो उसको मार्केट में सेल कर सके। तो वो क्या करेगा, जो ये पौधा है इस पर मिर्ची आएगी और जब मिर्ची आएगी और जब मिर्ची तैयार हो जाएगी तो वो क्या करेगा, सॉरी दोस्तों एक मिनट, तो वो क्या करेगा कि ये जो आपकी मिर्ची है इसको तोड़ के मार्केट में सेल कर देगा। यानी जो उसकी आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट है, आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट क्या है, तो इस वाले फील्ड में मिर्ची है, मिर्ची तैयार होगी तो उसको हार्वेस्ट करके सेल कर देगा। दूसरा इसमें था हमारा किसान ने जो प्राप्त करने के लिए फसल को लगाया है, क्या प्राप्त करने के लिए, तो इसको भी दोस्तों डेफिन सॉरी एग्जाम्पल से देखें। जैसे मान लो किसान ने अपने फील्ड में दोस्तों बाजरा लगाया है। दोस्तों जो बाजरा होता है उसका दो उपयोग होते हैं। पहले जो उसके दाने होते हैं उसका आप कई सारे यानी अनाज के रूप में, आप रोटी के रूप में उसका उपयोग कर सकते हैं। दूसरा उसका उपयोग ये होता है कि अगर आप बाजरे को पकने से पहले ही काट लेते हैं, यानी तो आप क्या कर सकते हैं, उसका उपयोग चारे के लिए भी कर सकते हैं। तो ये किसान ने जो बाजरा उगाया है वो इसके अनाज के लिए ना उगा के चारे के लिए उगाया, यानी चारे के रूप में उगाया है। तो जैसे ही ये जो बाजरा है चारे के लिए तैयार हो जाएगा तो किसान इसको हार्वेस्ट कर लेगा। तो दोस्तों यहाँ ये ज़रूरी नहीं है कि आपका जो बाजरा है वो पक के तैयार हो तभी उसको हार्वेस्ट किया जाएगा। तो harvesting का अगर सीधी डेफिनेशन या आसान शब्दों में आप कहें तो इसकी परिभाषा दोस्तों ये हो जाएगी कि पौधे का वह भाग जो आर्थिक रूप से इम्पोर्टेंट है या फिर किसान ने जो प्राप्त करने के लिए फसल को उगाया है, अगर वो तैयार हो जाए तो फिर फसल को हार्वेस्ट कर लिया जाता है। इसी प्रोसेस को हम harvesting of Crop कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसके मेथड को। तो दोस्तों इसके तीन मेथड हैं। पहला है Manual harvesting, फिर है harvesting with hand tools, फिर है Machine, सॉरी ये गलत हो गया, ये होगा harvesting with machine. तो दोस्तों तीनों पर एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। तो पहला है हमारा Manual harvesting. दोस्तों नाम से ही क्लियर हो रहा है, यानी अगर आप जब अपने फील्ड में, जो आपका फील्ड है उसमें कोई फसल लगी हुई है और उसको आप मैनुअली यानी हाथों की सहायता से अगर उसको तोड़ लेते हैं या उसको उसको उखाड़ लेते हैं तो हम उसको बोलेंगे कि वो Manual harvesting है। आगे अभी हम इसके एग्जाम्पल दे के आपको बिल्कुल क्लियर कर देंगे। अभी हमने जो लिखा है उसको पढ़ लेते हैं। तो इसमें हम किसी प्रकार का यंत्र का उपयोग नहीं करते, यानी दोस्तों जो Manual harvesting होती है उसमें हम किसी प्रकार के जो आपके उपकरण हैं या आप कह सकते हैं जो टूल्स हैं उनका हम उपयोग नहीं करते हैं, बल्कि हाथों की सहायता से ही अपनी फसल को हार्वेस्ट कर लेते हैं। दोस्तों हो सकता है ये अभी आपको समझ में नहीं आया हो तो हम इसको कुछ एग्जाम्पल आपको दे देते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए दोस्तों चाय की जो पत्तियाँ होती हैं उनकी जो तुड़ाई की जाती है वो हाथों की सहायता से यानी मैनुअल तरीके से की जाती है। हरी मिर्ची की तुड़ाई हो गई, आपकी सब्जी की तुड़ाई हो गई, सब्जी की तुड़ाई में जैसे आपकी मटर की तुड़ाई हो गई, लौकी की तुड़ाई हो गई और फल की तुड़ाई हो गई। दोस्तों ये सब किस तरीके से होते हैं तो ये हाथों की सहायता से होते हैं। यानी अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो Manual harvesting का मतलब होता है जब हम हाथों की सहायता से अपनी फसल की कटाई या तुड़ाई करते हैं तब हम बोलेंगे कि वो Manual harvesting है। इसको आप अपनी स्क्रीन पे डायग्राम में भी समझ सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लेडीज़ हैं ये जो आपकी चाय के फील्ड हैं इसमें से चाय की पत्तियाँ को तोड़ रही हैं, तो ये हाथों की सहायता से तोड़ रही हैं, तो ये क्या है, Manual harvesting है। दूसरा एग्जाम्पल आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये जो लाल मिर्च के जो पौधे हैं इनसे आपको जो किसान है वो क्या तोड़ रहा है, लाल मिर्ची तोड़ रहा है, तो ये मैनुअल तरीके से नहीं हाथों से तोड़ रहा है, तो ये भी Manual harvesting है। ये यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये मटर की तुड़ाई हो रही है दोस्तों, सॉरी एक मिनट, ये मटर की तुड़ाई हो रही है, ये भी एक Manual harvesting है, यानी हाथों की सहायता से हो रही है। नेक्स्ट दोस्तों हम देख लेते हैं कि harvesting with hand tools. दोस्तों इसमें क्या होता है कि आ, आपका जो किसान होता है या कोई और मजदूर वो जो फसल की कटाई करता है वो करता है उपकरण या औजारों की सहायता से। औजारों की सहायता से कैसे, तो आगे हम इसको आपको एक सॉरी आपको हम कई सारे एग्जाम्पल देके बिल्कुल क्लियर कर देंगे। तो अभी खाली हम वो पढ़ लेते हैं जो हमने लिखा है। इस विधि में फसलों को हार्वेस्ट टूल्स यानी उपकरण यानी औजारों की सहायता से किया जाता है। औजारों के नाम यानी टूल्स के कुछ नाम भी हैं, जैसे आपकी खुरपी हो गई, हंसिया हो गई जिसको कुछ जगह पर दराती भी कहा जाता है और इंग्लिश में उसको सीकल कहते हैं। दोस्तों harvesting with hand tools के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि आपकी गेहूं की कटाई हो गई। दोस्तों गेहूं की कटाई में क्या होता है, आपकी जो दराती होती है, आपकी जो आपकी जो आप जिसको हंसिया कह सकते हैं, उसमें क्या होता है कि जो किसान होता है वो अपनी हाथों की सहायता से और उस दांती की मदद से जो गेहूं का आपका पौधा है उसकी कटाई करता है। दोस्तों जो कटाई कर रहा है वो टूल्स की सहायता से कर रहा है, तो हम उसको बोलेंगे harvesting विद टूल्स। उसके कुछ और भी एग्जाम्पल जैसे धानों की कटाई भी दोस्तों आपकी दराती या हंसिया की सहायता से की जाएगी। गन्ने की कटाई हो गई, आलू की खुदाई हो गई। तो ये सब क्या है, उपकरणों की सहायता से की जाती हैं, इसलिए हम इसको harvesting with hand tools कहते हैं। दोस्तों इनको आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं इमेज में। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो किसान है ये आपकी जो हंसिया है उससे आपकी जो फसल है उसकी कटाई कर रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि जो ये किसान है ये आलू की खुदाई कर रहा है और ये खुरपी की सहायता से कर रहा है। हो सकता है आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा हो, लेकिन दोस्तों इसके हाथ में खुरपी है, उससे ये जो आलू की रोज है इनकी खुदाई करके आलू निकाल रहा है। तो दोस्तों ये क्या है, ये सब हैं harvesting with hand tools. दोस्तों नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं harvesting with machine. इस विधि में फसलों की कटाई मशीनों से की जाती है। इस विधि का उपयोग बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है क्योंकि मशीन कम समय में ज़्यादा काम को कर देती हैं। दोस्तों अगर वर्तमान समय में हम देखें तो भारत में ज़्यादा बड़े लेवल पर मशीनों का उपयोग नहीं होता है, लेकिन हालांकि ये बढ़ रहा है। बढ़ क्यों रहा है? क्योंकि दोस्तों मशीन जो होती हैं वो कम समय में ज़्यादा काम कर देती हैं। और दोस्तों जब आप जो आपका फील्ड है उसमें जो क्रॉप है अगर उसकी कटाई अगर आप मशीनों की सहायता से, आप कह सकते हैं harvesting अगर आप मशीनों की सहायता से करेंगे तब हम उसको बोलेंगे harvesting with machine. दोस्तों वर्तमान समय में बहुत सारी फसलों की harvesting मशीनों की सहायता से की जाती है। इसके कुछ एग्जाम्पल भी हमने आपके लिए दिए हैं, जैसे धाप की धानों की कटाई हो गई, आलू की खुदाई हो गई और गेहूं की कटाई हो गई। जैसे आप अपनी स्क्रीन पर भी दोस्तों देख सकते हैं, ये जो इमेज है इसमें जो आप धान की कटाई देख रहे हैं यानी harvesting देख रहे हैं, इसमें जो आपका किसान है वो ये वाली मशीन की सहायता से अपनी जो धान की है वो कटाई कर रहा है। नेक्स्ट अब आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे ये जो गेहूं का फील्ड है इसमें गेहूं की जो कटाई की जा रही है वो इस मशीन की सहायता से की जा रही है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिए। वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद।